हलो दोस्तों शड़ी मूर में आपका स्वागत है आज से हम लोग एक साइज को स्टेबल एकजाम 2022 के लिए टेस्ट सिरीज स्टार्ट कर रहे हैं पर टेक टेस्ट में एक शेले के शोतक प्रसन होगा हर प्रसन का मैं फिक्ट भी बताते चलूँगा और ये जो भी प्रसन ही आ देखना है और अपना स्कोर जरूर बताना है कोमेंट बोक्ष में कि आप लोगों ने कित्ते कुशन सही किये हैं ठीक तो चलिए सुरुआत करते हैं मैं होप रखता हूं कि ये वीडियो में आपका कटफ 65 इसका मैं 65 रखता हूं कि आप लोगोंने 65 कुशन जरूर सही मैं कर देता हूं ध्यान से देखिएगा अगर कोई कुश्चन में डाउट होगा तो भी बताईएगा ठीक यहां से देखिए कुश्चन नमर पहला आपके सामने है कि निमन में से कौन सा नी संकोच सब्द में परयोगते संस्कृत उपसर्ग है देखें उपसर्ग के बारे में सब्द के अंत में लगकर सब्दिक अर्थ बदल देता है और इससे रिलेटर में आपको सभी लेक्चर भी करा चकुआ हूं हिंदी का जो कि प्लेलिस्ट भी बना है वहां से जाकर जरूर देख लीजेगा नी संकोच नी संकोच में जो सब्द परयोग किया गया है यह नी कि उपनयाज का नाम है प्रेमचंद्र के अधूरे उपनयाज को रहो conception नबर तीन देखिए वर्ग में दिये गए विकल०्भू में से तत्सम सब्द का चेन कीजoney मैं आप पहले भी बता चुका हूँ तत्सम और तद्भव, देशद और विदेशज, तत्सम जो संस्कूल हुआ, ये सब विदेशज सब्ज में आ जाएंगे, ठीक, तो तत्सम सब्द, डाइरेक्ट संस्कूल से आए हुआ सब्द है, तत्सम, यहाँ पर आप देख सेते हैं, यह हो जाएगा आपको, इसमें से उलुक, उलुक मिस उलु होता है, यह तत्सम सब्द है, यह ध्यान मर खिएगा, ठीक, तो थरीक एंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, कोश्चन बर फोर, सम्मुख का बिलोम सब्द है, सम्मुख का बिलोम सब्द क्या होगा, यह आप लीजेगा मैं कोशिस कर रहूं कोम समय में आपका अच्छा से करा दूसर भी प्रसन ठीक अकल पर पत्थर पढ़ना का होता है बुद्धी भरष्ट होना क्या होता है बुद्धी भरष्ट होना इसके अंसर क्या ज़िगा सी हो जाएगा आगे चलते हैं कमाईनी किसकी रचना है कमाईनी जो बुख है यह किसकी रचना ही आपको बताना है तो कमाईनी जो है यह जैसंकर परसाद की रचना है किसका जैसंकर परसाद की रचना है ठीक जैसंकर परसाद की महतपूर जो रचना है यहाँ पर उर्वसी नाम याद रख लिजेगा यह पर अपलिखिएगा इस तरह से ठीक इस cancer के वोटे कब भी होगा प्रतिष्टा ऐसे अपलिख सकते हैं सुध वर्तनी यहीं होगा question number 8 देखिए धर्ती का प्रवाची सब्द है धर्ती का प्रवाची सब्द आपको बताना है इसमें से क्या है धर्ती का प्रवाची सब्द question number 8 है तो धर्ती का प्रवाची सब्द जो है यह अचला है क्या है अचला यह याद रखिए question पुछता है प्रवाची में इसकी समनार्थोक होता है question number 9 देखिए इधर उधर घुमता हुआ सन्यासी वाक्य का एक सब्द है इधर उधर घुमता हुआ सन्यासी के लिए एक बताना है आपको जैसे कि अनेक सब्द के लिए एक शब्द होता है इसके बोला जाएगा परीवार्याख की महीना आप दिखियेगा यह कौन होएका त法व सब्द ही यह सब्सक्राइब हो जाएगा ठीक यहां पर परिच्छा जो हो जाएगा यह तत्सम सब्द है एक ग्यारा देखिए कुश्च इंगलिस का कुश्चन है पांच कुश्चन इंगलिस से भी पूछे जाते हैं यहां पर देखिए आपको सेवेश का आपको इंटोनीम सब्सक्राइब से बताना है और इसका होता है से आपको इसमें आपको तक मोस्ट जो वर्ड इस से आपको भरनौ तो यहां पर देख सकते हैं, he is six feet, और यहां पर आगे क्या होगा, यह अध्यान से दिखिए, he is six feet, आपको बताना है, इसके आगे क्या हो कुश्यन बर 12 है, तो दिखिए, हम यहां पर किसका पर्योग करेंगे, tall को, tall को क्यों परियों करेंगे, तो he is six feet, बता रहा है, मतलब कहीं न कहीं, यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर tall हो जाएगा, और high का पर्योग हम करते हैं, जब यहां पर कोई new you का बताना होता है, तो high का पर्योग कर देता है, तो यहां पर हो जाएगा tall, तो तो वो 6 feet लंबा है, question number यहां पर दिखिए, 13 question number 13 आपके सामने है, select the correct spelled word, मिसकी यहां पर सही आपको spelled जो लिखा हुआ है, यहां पर बताना है, इसमें से कौन सा लिखा हुआ है, सही spelled, question number 13 है, तो यहां पर bureau crazy जब लिखिएगा, तो इसका spelling क्या होता है, bureau crazy करने से नोकर साही आप बोलते हैं, B-U-R-E-A-U-C-R-A-C-Y ह कहां पर दिया हुआ है, तो यहां पर दिया है, B में, तिक देख लिजिएगा, question number 14 देखे, select the option that means the same as the given items, item फ्रेज आप पढ़े होंगे, जैसे हिंदी में मुहाबरा बुला जाता है, तो यहां पर आप देख सेंगे, items का, once in a blue moon, once in a blue moon आपको बताना है, इसका मतलब क्या B, आप देखे, यह जो दिया हुआ न, इसे आपको पढ़ना होता है, यह आपको दिया होता है, यह काफी लंबा दे दिया है, इसका देने से कोई उचित नहीं मनता है, read the poem given in the blue answer आपको बताना है, ति यहां पर आप पढ़िएगा, ध्यान से पढ़िएगा, ति यह नीचे near the temple, when he goes, वो देखता है कि एक भिखारी बैठा हुआ है, आपको temple के नजदीक में, तो यहां पर देखेगा, तो जो भिखारी है, अंधा है, ठीक, तो when he goes to, वो कहां जाते समय, तो आप देखेगा, यहां पर सुरू में ही दिया हुआ है, यह कहां जा रहा था, यह जा रहा अब यहां पर math का question है, math में बताऊंगा नहीं, math बश्च तरीका बता दूँगा, क्योंकि math बताने लगा काफी लंबा विडियो हो जाएगा, ठीक, इसमें कुछ नहीं किया है, यह formula लगाया है, aq plus bq plus cq वाला formula आप जानते होंगे, क्या होता है, aq plus bq plus cq minus 3abc, ठीक, यह answer बता देता हूं, math जरूरी यह बताईएगा, यह हो जाएगा, आपको 480, miss की 16 के answer D हो जाएगा, question बर 17 देखे, किसी तरिभूज का छेत्रफल 1176 cm है, यह जदी अधार एवं सम्मंधित उचाई का नुपात 3, नुपात 4 हो, तरिभूज की उचाई क्या है, अब इससे 3X है, और height भी हम मान चुके है, यहापर 4X, एक्स का value यहापर निकाल कराईएगा, तो 14 निकल करा जाएगा, तो क्या हो जाएगा, यहापर आराम से 14 निकाल कराईएगा, तो उचाई क्या हो जाएगा, चोदा चूग के 56 हो जाएगा, ठीक, क्योंकि उचाई का अनुपात क किस वर्से, तो 12 वर्स पूर्व जो है, मनु के आयू कितनी थी, यह पूछ रहा है, ठीक, तो यह निकाल लेजेगा, आयू पर सवाल है, इसके अंसर हो जाएगा, आपको 360, C हो जाएगा, क्योंकि एक समान, हानी के बजाए, 4% लाब पर बेजता है, कोई शमान होता है, बचाल होता है, तो वह आपको हानी होता था, लेकिन 4% अगर लाब पर बेजता है, तो उसे विक्रेमुल से 20% अधिक प्राप्त होते हैं, जिसमें बताना है कि क्रेमुल क्या होगा, बस तो क्रेमुल यहाँ पर यहाँ पको बताना है, ठीक, तो यहां पर होज़ेगा 250, 250, मॉभाए क्या है मधिका बहुलक किसे कहते हैं तो माधिका में इसकी मध्ध में होना चाहिए यहाँ पर पहले आपको सजाना होगा यहाँ पर अंग दोनों स्थान वाला क्या हो जाएगा माधिका हो जाएगा यहां पर देखेगा पाचिवा स्थान जो हो जाएगा यहां पर जो हो जाएगा माधिका हो जाएगा ठीक अब बहुलक किसे कहते हैं तो बहुलक ऐसी संख्या होती है जो बार बार आती है बार बार आती है तो इसमें सबसे आदमी और 15 लड़के उसी काम को कितने दिन में करेंगे यह आपको बताना है question number 21 है यह आपको करेंगे 9 दिन में यह याद रखेंगे यह बना लीजेगा देखें इसलिए मैं आपको मैथ नहीं पूरा करवा रहा हूं काफी वीडियो लंबा हो जाएगा फिर दिक्कत हो जाए दान कर देता है तो लोटरी की किमत रूपै दान कर देता है उसको लोटरी की किमत क्या थी असान है और आप पूरा लोट्री का दाम निकल सकते हैं तो 22 के इंसर क्या इहाँ पर निकल कर आजाएगा ये आपको एक लाख आठ जार हो जाएगा ठीक ये निकल करा जएगा आराम से बना लेजिएगा अब कुश्चन नमर यहाँ पर देखे तेज देखे कुश्चन नमर तेज क्या कर रहा है आकड़े का बहुलक क्या तो सबसे ज़्यादा जो आया होगा वहीं बहुलक होगा आउसतन 23 रन यहाँ पर देखे बनाए यदि पहले खिलाडी ने 113 रन बनाए तो अन खिलाडियों की आउसतन 23 रन बनाया है तो इसमें से 113 घटा दीजिए 10 इंटू आपको यहाँ पर पहले इतना निकाल लीजिए 10 इंटू 23 कर लीजिए ठीक फिर एक घटाईएगा तो यहाँ पर माप कीजिएगा 11 इंटू 23 कीजिएगा तो पूरा निकल कर आजाएगा उसमें एक घटा दीजिए फिर आपको 10 इंटू जितना बचे कहों निकल कर आजाएगा अराम से आप निकाल लीजिएगा इसमें 10 खिलाडियों का उसतन जो रन आजाएगा यह 14 है और एक खिलाड़ी घटा यह गति इसमें 10 खिलाड़ी बचेंगा तो 113 घटा दीजिए यहाँ पर 140 बच जाएगा तो 10 से फिर भाग देजिए तो 14 आ जाएगा इंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा कुश्चन बर 25 देखिए कि 28 मीटर ब्यास वाले एक बिर अजयोड़ करना है यहाँ पर 14 हो जाएगा इस क्या हो जाएगा यहाँ पर निकलकर आपको आ ढाले जाएगा पीर जो इतना पैसा लग रहा है चेट्रपल निकलकर आ जाएगा उसमें 125 जुञ्ण कर देजिएगा तोraktion 616 आजेगा यहाँ पर नश्र क्या मिख जाएगा सी ह को दिया है 30 Plus Plus I yourself call में जल का आचरणवियर क्या होगा इस में जल कैसे बीहेव करण तीकि यह दिया हुआ है इसवक्रिया में जो कॉरें धाइस बशत्मी काम कर रहा है का कैसा काम कर है बश्य जैसा काम कर करके छूख्याण में हाइड्रोजन बंद होता है हाइड्रोजन बंद मुझबूत बंद है जिसके कारण आपको दिखिए का ये काफी जख़ा होता है और कर्थनांग अधिक होता है क्योंकि हाईड्रोजन बंद इसमें पाया जाता है एश्ट्यूओ में यह भी आप से पुछ रहा है तो मैंने बी हो जाएगा इलोक्ट्रोन जो होता है यह परमाडू के बाहरी पाए जाता है बाहर जो के डीड़ अवेसित होता है और पोट्रोन नीट्रोन जो पाए जाता है यह आपको नाभिक में पाए जाता है ठीक तो इसकाת होजाएगा दूनों परमाड़ों के दोरह of electronic किया होता है सजगे-दारी होता है इसके answer क्या हो जाएगा बी हो जाएगा सुनए Йुक जगता में कुश्यन आपर 29 दिखे द्रब्मान सरक्षड की नियम सक्त नहीं है किसके लिए मैस रखषड के नियम सक्त नहीं है इसे यहाँ पर द्रब्मान यह पूछ रहा है, कि किसके लिए नहीं applicable होगा, तो यह radioactive परिवर्थन के लिए, क्लिए radioactive परिवर्थन के लिए इसलिए applicable नहीं होगा, क्योंकि वहाँ बार बार आपको radio wherever, वो आपको खतम होते रहता है, धिरे-धिरे, ठीक? यह सत नहीं है, योगी कनाभी का दर्बान भी खंडर उत्पादन दर्बमानों की योग के अधिक होना चाहिए ठीक इस कैंसर 29 कैंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा अब यहाँ पर आपसे कुश्चन है 30 अवेस या दर्बमान का मान बढ़ते हुए करम में है तब जब याद होगा तब ही आप लगा पाईएगा ठीक लेकिन यहाँ पर ट्रिकली भी आप लगा सकते हैं अगर एक भी जान रहे है यहाँ पूछ रहे हैं अवेस बटा में दर्बमान अवेस आपको पता होना चाहिए ठीक यहां पर यहां पर यहां पर यहां निकल करा जा रहा है कि शुरू में आपको यहां पर निकल आ रहा है नियूट्रोन वाला यहां पर तीन अपसन है अब आपको बढ़ाईएगा अब आपको पोट्रोन और जो आपको अलफा है इस बारे में नहीं पता होगा तो यह आपसे नहीं बनेगा ठीक यहां ध्यान रखिएगा आगे चलते हैं कुश्चन अबर यहां पर दिखें 31 दिखें निमने में से किस बिज्ञानिक ने वर्ड लेखन जिसे आपको क्रोमोटोग्राफी बुला जाता है किस बिज्ञानिक ने वर्ड लेखन की खोज की थी क्रोमोटोग्राफी की खोज की थ टेवेट नाम है यह याद रखेगा टेवेट भी ज्यानिक ने वर्ण लिखन की खोच किया था यह लिखने की एक बीधी है जिसमें आप देखेगा कि मिस्रण में पदार्थो को अतिसोसर छमता के अधार पर बनाया जाता है यह याद रखेगा कि चलते हैं कोश्चन नमर 32 द देखिएगा यह एक बंध आपको सिग्मा होता है और एक बंध पाई होता है तो यहाँ पर जो बंध दिया हुआ है उसके कोडिंग आप बनायेगा तो इसके एंसर आजाएगा नो नो आजाएगा इससे आप बना सकते हैं कुश्चन नमर 33 दिखेगे किसी और बिटल में इ इलग्ट्रोन हो सकती है यह अधिक्तम संख्या कितनी हो सकती है यहाँ देखिए और बिटल दे रहा है द्यान से यह लगा यह गटिक तो किसी और बिटल जो होगा उसमें इलग्ट्रोन की अधिक्तम दो संख्या हो सकती है और एक और बिटल में दो इलग्ट्रोन ही रह सकत याद रख Akis और्विटल का जो आपको अधिकत्र प्रों सं具 कितना हो सकते हैं भी हो झाएगा इलग्ट्रों के इलब टोन के आपको खोझ किसे ने किया था याद रख सकते इत पर नाच मतलब के इलग्ट्रों का किसने किया था तो टॉल्म मिनिको था, अब तो पूलों, का नियम के नियम के अनुसार नियम नियमन से कौन सा कथंसत नहीं है, यह आपको बताना है, यह आपके सामने कुशिन माsm 30 से, तो कला में के नियम के गतसील आवैस पर नहीं नहीं होता है यहीं आपको क्या है यह कथन सत्त नहीं है तो यह नियम गतिसील अवेस पर भी लागू होता है यह दिया हुआ है यहाँ पर जबकि यह लागू नहीं होता है ठीक कोई optic अपर सकती तो ऑकर दिया हुआ है और यह संघत लेंग कैसा होना चाहिए तो यहाँ पर सबसे आपको क्या पकड़ना होगा यह माइनस दिया हुआ है तो यहां पर आप देखिएगा F मीनस मी ही आएगा तो माइनस मी जब आएगा यह तो आराम सी यह क्या हो जाणा चाहिए आपको author lens हो जाणा चाहिए ठीक यह author lens होगा और इसको बदलियेगा तो P बराबर क्या होता है power बराबर रोहन भाई F होता है और यहां पर P कितना जी है, 0.5 दिया है तो यहां पर F निकाल लिएगा तो माइनस टू आ जाएगा, 2 मीटर, माइनस जब आयगा तिया ओतल लेंस होगा तो यहां पर छंताया, इसका आ जाएगा मतलब की फुकल दूरी आ जाएगा, तो दो मित्र फोकस दूरी वाला ओतल लिंस हो जाएगा ठिक 35 के इनसर C हो जागा कुशन बद 36 के निन में से कौन सी रासी अधीस है इसमें से बताना है कि कौन सी रासी अधीस है धweise सदीस होता है एक अधीस होता है बागी यह सभी क्या हो जाएगा सधीस रासी होजाएगा कोशनम पर सधीस कि ध्होंनी का बेग और प्रमतप से नियुद किकि अउनसे नियुत होता है गैस के अणुभार और माध्यम के गती पर निर्भर करता है क्योंकि निर्वात में आपको नहीं गती कर सकता है दोनी ये भी ध्यान मर रखिएगा उसको कोई ना कोई माध्यम चाहिए होता है कुशन अबर 38 दिखिए 25 हर्स पावर सकती के एक फ्रिटर फ्रिट कार 40 किलोमेटर परती घंटा के एक समान गती से चल रही है इंजन द्वारा गती की दिशा में लगाया गया बल अब यह 25 हर्स पावर दे रहा है मतलब कि इसका यहाँ पर दिया हुआ है पावर दिया हुआ है 25 हर्स पावर ठीक अब यहाँ पर दे रहा है कि फिटर 40 किलोमेटर परती घंटा तो 40 किलोमेटर को आपको घंटा से मीटर परती सकेंड में आपको बदन ला पड़ेगा सबसे पहले तो इसको मीटर परती सकेंड में बदनने के लिए 5 by 18 से आपको क्य करना पड़ेगा गुणा करना पड़ेगा 40 में क्या करना पड़ेगा आपको इंटू करना पड़ेगा 5 by 18 मीटर परती सकेंड में बदन लिएगा तो इसका मान निकल करा जाएगा ठीक फिर आपको क्या करा है कि यह 25 हर्स पावर ता एक आपको हर्स पावर में 746 होता है तो यहां पर F निकालना है क्योंकि यह पूछ रहा है कि इसलिए को बीका तो हम बदल लेए यहाँ पर it आपको नीचे के तरफ क्या किजेगा तो भी विलस्टी निकालीगा तो चालिस इंटू 518 कर लीजे अब यहां पर काटम कुटम कीजिएगा तो यहां पर निकल करा जाएगा इसका एंसर क्या हो जाएगा इन में से कोई नहीं हो जाएगा क्योंकि यहां पर 1688.5 निउटन आ रहा है जो कि अपसन में नहीं है तो आपको 38 के एंसर हो जाएगा डी आगे दिखें कुश्य नबर 49 यदि दो आवेसों के बीच की दूरी दुगनी कर दी जाए तो लगने वाले बल होते हैं अब यहां पर आप कुलंब की नियम पढ़े होंगे कुलंब की नियम क्या कहलाता है कि बल जो होता है यह डिरेक्टरी आप दिखिएगा बल बरब अगर यह बढ़ता है तो यहां पर दिखेगा तो आपको और स्कुयर वोल आप तो दूरी बढ़ रहा है यहां पर का बोल रहा है यहां पर को q कि फडर रहा है कि दूरी दूरी कर दीजाये तो बल बराबर क्या हो जाएगा आपको 49 यहां पर निकल कर आजाएगा आपको सकते हैं कुश्चन नबर चालिश दिखिए कि अस्पश्ट दिरिष्टी कि निम्तम दूरी क्या वती है आपको बताना है मिश्की अब ध्यां से सकते हैं अधिक्तम ते इन्फनाइट हो सकता है अनंत हो जाता है निम्तम दुरी होता है 25 सेंटीमीटर ठीक याद रखेगा आख से समंधित प्रसंद पूछता है कि आख कि किस भाग पर परतिविम बनता है तो रेटीना पर बनता है ठीक यह आप से कुशन पूछता है कि जब आख पर हम डैरेक्ट परकास मारते है तो आख का हमारा क्या सुकूर जाता है इसके आख बंध होने लगता है तो पीपूल पीपूल अधिक परकास में सुकूरता है और कम परकास में फैनने लगता है ठीक रंग कोन परकार हमारा जो आख होता है यह आपका आख जो होता है वो रंग कैसे पता चल होता है यह 25 cm होता है देखने की कुश्चन अबर यहां देखिए 40 देखिए 10 किलोगराम किलोगराम द्रभमान का एक निकाय को 15 मीटर संगेंड के वेक से 36 सता पर चलाया जाता है यहां पर डाइरेकट याद रखे जीएगा तो इसके अंसर क्या हो जाएक यहां पर आपको दूगना हो झाएगा कुशिन नबर 42 देखे, दो एंपियर की धारा, पचास ओम परतिरोध से एक मिनट तक परवाहित होती है, तो परतिरोध में कितनी उस्मा होगी, यह बहुत विभियाई, आपको फर्मूला में बता रहा हूँ, यह कुशिन पर कट अपकता है, उत्पन उस्मा का मान ग्याद कर करने के लिए हर एक्जाम में देखेगा, इच बराबर फर्मूला जो होता है, यह हो जाता है, यह हो जाता है, यहाँ पर क्या है, इलक्तिक है, यह इन्टु आर यहाँ पर परतिरोध है, और इन्टु टी होता है, ठीक, यहाँ पर सभी चीज आपको उपलब्द करा दिये हैं 2 amp r dh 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 d दिया है तो इसका एंसर हो जाएगा डी याद रखेगा कोश्चन फिर मैं बता देता हूं हिट का फर्मूला आप याद रखेगा लिख लीज़े अभी अभी लिख लीज़े आई स्क्वाइर आर टी यहां पर पर प्रतिरोध है टी जो है यह समय है सकेंड मिली जिएगा टी ह द्हमनी में क्या होगा ध्मनी और सिरा में क्या होता है इति यह जाए थिक घडिysis फीन फिकल्व शशंशन वेते होता है तो क्या होता है पिएच अपना ही घरब तै रिक फिक का प्रतिरोग कीशद में तैकम होगा फशुचन फर्मं depende का का काश है यह आप से पूछता है कि धमनी के का है यह क्या करता है हिर्दय से हमारे सभी अंगों में क्या करता है प्रवाहित करता है ठीक ले जाता है जो सभी अंगों में खून ले जाता है क्या प्रवाहित करता है खून प्रवाहित होता है और जो हमारा जो यह क्या करता है सीरा क्या करता है जो आप देखिएगा कि oxygen लेकर हम oxygen लेकर नीचे जैसे ही सांस लेते हैं छोड़ते समय हम CO2 छोड़ते हैं लेते समय oxygen लेते हैं ठीक आप देखिएगा जब लेते हैं तो समझेए कि आपका धहमनी के तुरू अलग-अलग छेत्र में आपका चल जा रहा है oxygen सरीर क्यों कुश्चिन और यह हिंट ज्वाइंट भी काला ता क्या कर लाता है हिट कब जाना ही तो यहां हिट ज्वाइंट देगा ठीक यह द्यान रखिएगा कुश्चन बर पैतालिस देखेने में लेकित में से ब्योसाइक स्वसंट की विकार का उधारन है इसकी कमर्शियल रिस्प्रेश्टरी disorder का उधारन कौन सा है यह आपको बताना है तो आप देखिए कि इसमें से answer आपका direct निकल कर आ जाएगा इसलिए बोला जाता है कि ज्यादा जोहाँ पर पर दूसर है आप नहीं नहीं तो अलग अलग विकार हो जाता है इसमें आप देखिएगा आपको देखिए कि सैवालों में उपस्तित होता है किसमें सैवाल में और सैवाल के अध्वन को क्या बोला जाता है फाइकोलोजी बोला जाता है और कवक के अध्वन को क्या बोला जाता है माइकोलोजी बोला जाता है ठीक ध्यान में रखिएगा Q. C. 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 C को क्या बोला जाता है यह याद रखेगा ATP को energy currency बोला जाता है और mitochondria को क्या बोला जाता है कोशिका का उर्जा ग्री बोला जाता है question number 48 देखिए पुरुस में विरिस्ट कोर्स सरीर के बाहर होते हैं जब पुरुस में आप देखेगा तो सुक्राणू जो बनते हैं नर यूगमक में वहीं बनते हैं इसलिए मतलब को उसका temperature कम रहना जी यह मतलब सुक्राणू का निर्मार के लिए समान है उनका नाम है प्रोफेसर लाल सी और ऐसे अगर उप्छा जाएकि सबसे पहले किसे बोला जाता है पुरिभिष में देखा जाए डियने फ्रिटम प्रिटिंग का जनम दाता ता इलेज जैफ्रिज को को बोला जाता है ठीक कि अच्छिन्पर 50 दीकर नाक से रोधिर बहना कालाता है कबी-कवी दिखे गान नाचक चुट भी लगता है तो नाक से रोधिर बने लगता है इससे बोला जाता है एपिटीकिस कैस्छिन्पर का इंचल क्या बहना है थ das नहीं होगा नेमलेखित मैं से कॉन सा विकल्प विध्वारा के तापन पर भाव के उधारण नहीं है जिस ताप के कारण जो चलता है ये वहीं आपको पूछ रहे है लेकिन देर हो आप सबी लोग जानते हैं कि जहां पर टाप के कारण जो काम कर जैसे कि विभूत के तली ताप पर ही काम आता है जो आपको ठीक और जैसे कि जो आपको क्या होता है गर्म कर देता है जैसे फिलामेंट हुआ उसमें विधोत जाएगा तो टंगस्टन का जो बना होता है फिलामेंट बल्ब का वो भी गर्म कर देता है पूरा बल्ब को इस्तरी हुआ आपको या विधोत जो केतली हुआ केतली पानी उनी नहीं होगा memory memory नहीं हो जाएगा ऐसे समान जो memory चोटा चोटा आप देखते होंगा उसमें आपको लाल रंग के दिखाई देता है वो सिलिकोन का बना होता है यह भी ध्यान में रखियेगा ठीक यह आपको क्या है हाड वर घटक नहीं है वनं की कराई के लिए डिमवार के था है इसमें स्वेटा आ नहीं है नहीं है है ख्येति ये फिर चारा से पाल साल बात कहीं दूसरा जगह जा कर केजें पुरवी में पुरवी भारत जो वहां पर किया जाता है कुछ आपको महांबार वाला छेतर में देख वहां पर भी किया जाता है जुम कहती कुश्चन में आपको दूतिय अस्टोरज डिभाई से यह हो जाएगा आपकड़ी कुश्चन में नहीं नहीं दिया है यहाँ पर होना चाहिए अब यहाँ पर देखे जिक्के स्टार्ट होता है यहाँ से आपको 30 कुश्चन साइंस के मैंने आपको यहाँ पर देखे 30 कुश्चन साइंस को आपको देखने को मिला अब जिकी ध्यान से दिखिए कि इसी में आपको ज्यादा से ज्यादा अस्कोर करना होगा यह भी कुशन गलत नहीं करना होगा ठीक और जो मैं कटफ रखा हूं उसे जरूर आप इचीप कर सकते हैं अगर अच्छे से कुशन यह किये तो चलिए सुरुआत करते हैं कुश में सबसे ज़्यादा होता है दच्छिड़ अमरिकी देसे ब्राजिल और विस में कहवा का पात्र बुला जाता है ब्राजिल को जैसे कि यह याद रखिएगा और यहां पर पूशकता है कि जो कहवा के मंडी है मिसकी कोफी के मंडी है उसके क्या बूला जाता है तो सावू पाउलो बुला जाता है क्या बुला जाता है साव पाउलो बुला जाता है आपसे ये भी कुशन पूशकता है कि जो दच्छिड अमरिका में जो कहवा निर्वात में इसकी आपको जो कोफी निर्यात किया जाता है उसके प्रमुख प्रबंद्रगाह क्या नाम है तो उसका मत्रमिर ठरगा को है रोट कॉलेज दूब रखे सैंटोस संटोस नाम है ऑर यह पूछता है कि जहां पर खेती होती है कहवाकई आपको कोफी का उस बगान को क्या में confusion नहीं होना चीए कहीं कहीं पसिम बंगाल भी आपको दे रहा है तो डाटा इस समय के दिखिए को तो पसिम बंगाल ही आपको निकल करा जाएगा ठीक अभी आपको दिखिएगा तो सबसे ज्यादर जो निग्रात किया गया है question number 57 दिखिए मेची नदी किस नदी के सहयक नदी है जो मेची है यह किस नदी के सहयक नदी है यह आपको बताना है question number 57 है आप कोसी मेची लिंक परियोजना पड़े होंगे जो की बाड रोकने के लिए है ठीक तो आपको जो पानी है मेची में लाया जाएगा यह कोसी आपको जो है मेची नदी किस नदी के सायक है यह आपको बताना है तो जो है मेची नदी जो ही यह महनांदा नदी के सायक नदी कि इसका महनंदा नदी की साहयक नदी है और महनंदा भारत के पश्यम मंगाल और बिहार राज से ओकर बंगलादिस में बहने वाली परमुख नदी है यह गंगा नदी की साहयक नदी है यह ध्यान में रखिएगा महननदा नदी जो है न यहीं पर्शिय मंगल और बिहार के भी सिमा भी बनाती है तो इसके अंसर क्या होजगा? D होजगा मेची नदी महननदा के और मेची कोची परयोजना भी चल रहा है link करने वाला सीमा सडक संगठन के अंतरगत आता है जो सीमा सडक संगठन जिसे बियारो बोला जाता है याद रखिएगा यह जो आता है किसके अंतरगत आता है यह रच्छा मंतराले का अंतरगत जो भी बोडर वाला रोड है आपको बनाना है इसके अंतरगत आता है और इसकी अस्थापना जो किया गया था सीमा सडक संगठन जिसे बियारों बोला जाता है 1960 में किया गया था जो बोडर वाला जो छेत्र होता है न आपको इंत्रनेशनल बोडर वाला जो उदर का रोड उड बनाता है यहीं बनाता है कुश्चन नमर 69 दिखे बारो दवाब के बीच छेत्र है दवाब किसे कहते है तो दो नदियों के बीच के छेत्र को ही दवाब कहा जाता है और ये बारी दवाब किस दो नदी के बीच में है तो बारी दवाब है ये आपको ब्यास और रावी नदी के बीच में है ठीक यहां पर ब्यास और रावी इस से ही बारी दौभा को आजाता है और दौभाब वाला छेत्र बहुत उपजाऊ होता है यह भी दिहान में रखिये गा आज़ती सुवेति क्वाफ जाते है अशीयोन द्लैति के पहने जाने वाली पुट्लोई पुसाग किस राज से संबंदी जो पुट्लोई पुसाग पहिना जाता है यह किस राज से संबंदी ते यह आपको बताना है तिया है दुलोहन दौरा पुट्लोई पुसाग पहिना जाता है मडिपूर में एक पार्क याद रखेगा तैरता हुआ जो अध्यान बोला जाता है मेलेसिया के मुद्रा है मेलेसिया के मुद्रा क्या है मेलेसिया में जो मुद्रा चलता है उसका क्या नाम है तो इसका नाम है रिंगित है रिंगित मलेसिया के मुद्रा है ठीक यूरो जो है यूरूपियन देश में देखने को मिलता है कबाचा किस देश की मुद्रा है यह पूछ रहा है आपको कौन थी तो भारत को उस्तम ने आले के परतम महिला नाजिस जो है एम फातिमा बीबी थी कौन थी एम फातिमा बीबी लेकिन कौन अनुमान है कि सुप्रिम कोट के मुख नाजिस बन सकता है और कब तक है तो दो हजार सताइस में अनुमान लगाया गया है कि सुप्रिम कोट के पहली महिला मुख नाजिस बन सकती है वीवी नगरतना बन सकती है यह यादर किया कोशन पूछकता है आपसे अभी ये पुछ रहा है कि ये कौन से आपको म्क wraps नहीं थे पहली तो ये लिला सेट थी आपसे ये कोशियं पूशन- discussion पहली महिला स्थपना की दिवस जो युवन इंटेड़ नेसन है इसका आप दखेए यह हुआ था 24 अक्टूबर 1945 और 24 अक्टूबर को इसलिए हम लोग क्या मनाते हैं उनाइटर ने संडे मनाते हैं अपसे कुशन पुशकता है याद रखिएगा जब याद रखिएगा याद रखिएगा अभी उनाइटर नेशन में 193 में देश सदस है एकुटिरानवा जो द पीटों पास सकती है सुरक्षा प्रथस के अस्थाई सदस होते हैं लेकत मेंसाanız समझ दिखता है रंगा सवामी क्या है हो rocks make की में आधी जो होती है यह 70 मिनट के होती है ठीक सबतर मिननट को ठीति याद रखिएगा और जो सबसे पहले अभी होकी में दिखिएगा टोकियो में जो उलम्पिक हुआ है भारत ने आपको कुंस जीता है जो 2020 में टोकियो में उलम्पिक जो हुआ था टोकियो राधानी है आपको जापान की उसमें भारत के जो होकी टीम है कुंसा संडराच संडराचानात मक आपको शुब bindharm आता है यह कौन सा है यह परमाब कीजेगा तो Good क्षाश्ठ्ट गें ये त्रित्त को का बूला जाता है शमुद्र पूत्र बोला जाता है ँहापको कंगाल में मिलता जाता है ठीक आगे चलते हैं कुश्चन नमर संसर देखें निमलेखित में सकिस ग्रंथ ने गांधी जुको शुरोवेदे के दर्सन का सुत्रपार्थ करने के लिए प्रेरित किया शुरोवेदे में इसके सबका होना चाहिए सबका उत्थान होना चाहिए इसका मतलब यह होता जाता है बहुत ध्रम की जो अस्थापना किये थे यह आपको दिखिएगा कि अंतिम जो उपदेश दिये थी यह कहां दिये थे यह कुशी नगर में क्योंकि वहीं यहां पर दिखिएगा यह आपको 68 कैंसर क्या हो जाएगा गोतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सार जात है इसे पर वहोता था 566 इसी पूर में वहाता ठीक है और यहांपर जो सारनात में सबसे पहले इन्होंने क्या दिया था ये सारनात में सबसे पहले उप्देश दिया थी तो इसलिए सबसे जादा जो आपको उपदेश्टी में आपको दिये हैं ठीक यह सब याद रखिएगा कुशिन अगर में इनका को रितु हुआ था खुश नबर 29 दिखे अमर कभी विद्यापती न अपने शू लेलित कावि की कि रचना किस शीनना कि छसम की का भिख THE किया था यदुन ने आपको मैंथली कभी माने जाते हैं कभी yönलों में रखा गया था जो मियूर सीयाशन है इसमें आपको हिरा जड़ा हुआ था, तो मुगलों के किस भावन में रखा गया था, यह आपको बताना है, तो यह रखा गया था, दिल्ली के लाल के लिए के दिवाने आम में, और दिल्ली के लाल के लिए के निर्मान किस ने कराया था, तो सा आ जहां नहीं, और उसी समय दे या रंगीला बत्सा आप जिसे बोलते हैं वो था जिसमें इरान के कहां के सा सकता नादिरसा इरान के सा सकता जिसे इरान को फारस भी बोला जाता है ये 1749 में क्या करता है लूट पाट करता है और ये जो होता है ये दिल्ली पायाकरमर किया तो तक्ते तावस जी ले बोला जा और जिसमें कोहनूर हिरा जड़ा हुआ था इसे लेकर चला जाता है ठीक तो यह याद रखिएगा कहां के साथ सकता है आपको यह याद रखिएगा पूछता है आपसे कुशन पूछता है नाधिर सा कहां के था आपको इरान या फारस के था ठीक और यह लेकर चला जाता है कुश्यन बरेकतार जैन ध्रम के श्यतांबर दिगांबर संपर्दायों कब विभाजित हुए श्यतांबर मिसकी स्वेट वस्तर पहंते थे दिभांगर मिसकी जो नगन रहते थे यह आपको 12 वर्स जो लगतार अकाल पड़ा था आपको मगद वाला छेतर में ति यहीं आप द कुश्यन बर 2 दिखिये दिल्ली सल्तनात का सासक जो डिल्ली से अपनी राजधानी एक ऐसे सहर में ले गया जिसे बाद में आगरा के नाम से जाना गया तो आब सभी लोगों पता है कि आगरा के अस्थापना किस नहीं किया था जहां बाद में उन्होंने राजधानी परव परतन 156 में यह कर देते हैं ठीक यह यादर के आगे चलतें कुश्विण अतर दिखें हम रूलिंग के इनके बारे में और याद रखेंगा पूश सकता है कि यह कबीता लिखते थे जिसका नाम खा गुरु रुखी गुलुरुखी कबीता यह लिखते थे यह याद रखेंगा फार्सी में और ये पुछता है कि गुल रुखी कभीता जो फार्सी में लिखा जाता था किसके द्वारा लिखा जाता था तो सिकंदर लोधी द्वारा है प्रथम विश्वत कब से चल रहा था उनिशो 14 से उनिशो 18 के बीच में चला था ना तेहीं आपको प्रथम विश्वत समय हुआ था हुम्रूल लिग की यह स्थापना कौन किया थे तो बाल गंगादर तीलक ने किया था भारत में हुम्रूल लिग के जनक एनिविशेंट को मन कौन था तो यह प्रथम पेसवा आपसे पूछता है तो बाला जी विश्वनात है थे जो कि 1773 से 1720 के पीस थे तो बाला जी विश्वनात हो जाएंगे चोहत्तर कैंसर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा आराम से अप लगा लिजएगा आगे चलते कुशन नमबर 55 देखिए शुबाष चंद्र बोश ने उनिचो 43 में अजाध हिंद भोश की कमान किस देख में संभाली शुबाष चंद्र बोश ने देखिए कि 1943 में अजाध हिंद भोश की कमान संभाली थी यह किस देख में संभाली थी आपसे कोशन पूछ रहे ठीक यह उस समय सिंगापूर में सं बनाया गया था लेकिन अस्थाई भारत के सरकार के जो अस्थापना किया गया था यह और इसका जो मुख्याले बनाया गया था रंगून में बनाया गया रंगून मैमार मीस्तित है ठीक यह याद रखे कोशन पूछता है आपसे और उसमें जपानी सेना इनका स्वयोग कर रह है साल और सोगोन देखिए साल सोगोन आम नेम पीपल यह सभी पेंड कौन सा है तो पड़ पाती है मिसकी एक समय पर अपना पता जो है यह जाड़ देते हैं ठीक तो तो देश का सुन्ने मील जिसे जीरो माईल बोला जाता है वहां से दूरी मापा गया है सभी तो यह आपको नागपूर में ही इस्तित है ठीक और नागपूर भारत का भोगोलिक केंद्र भी कहा जाता है ठीक यह याद रखिएगा और एंज सीटी भी है नागपूर कोशन नमर कोशन बर 89 देखिए 26 जनवरी 1939 को स्वतंतरता दिवस के रुप में मनने का नेने कांगरेस के किस अध्योवेशन में लिया गया है यह आपको कांगरेस के लगोल आजिवेशन हो रहा था ठीक इसका आनसर क्या हो जागा दी हो जागा उस समय लिया गया था और इसलिए दिख जब कांग्रेस को हो रहा था तो जो हालान नहरू के अधक्षता में पूर सवराज के कांग्रेस ने अपना लक्ष घुषित किया था और 26 जनुवरी 1930 को शोतंतरता दिवस मनाने की घुषड़ा की थी और इसी को याद करने के लिए ही आप देखिएगा मुख रूप से इसी सउयूग मीं सुमेलित आई है देखकर बताई है तो देके इसमे सब अगर सुमेलित करते हैं तो कौन सा नहीं होगा अप अराम से देखकर बताई है तो यह आराम से हो जागा कि पूना सुवार्जनिक सभाघ की अस्थपना जो किया गया थे यहमजी रानाडे द्वार आठ 1797 में किया गया था, यहाँ पर कर लीजिए, यहाँ पर 1797 लिख लीजिए, गदर पाटी जो है, यह हरद्याल और परमनंद 803 में किया गया थी, यह भी बात सही है, बस इसमें जो मिलान नहीं सही है, यह आप टुडी वाला है, यह फिरो छोड़ देती है, वह इन डेल्टा का निर्माण हो जाता है, ठीक, यहाँ पर सुन्दरी नामक वन पाया जाती है, इसलिए इसका नाम सुन्दर वन डेल्टा रखा गया है, कुशन नमर 82 दिखे, अरब सागर और अरब सागर और जो फारस की खाड़ी है, हारमुझ जल्दमरूमत द्वारा जोड़े हुए हैं, कौन से हारमुझ जल्दमरूमत, इसके अंसर क्या हो जैगा, बी हो जाएगा, बाबयल वन्डेब जो जलसंधी है ये कौन-कौन जोड़ता है ये जोड़ता है लाल सागर को और अरब सागर को जोड़ता है ये याद रखिएगा पाक जलडमरूमत किसको जोड़ता है ति ये आप देखिएगा भारतोर से लंका के बीच मेश्थित है ये आपको बंगाल की खाड़ी और अरब तपंतर उच होता है दैनिक तपंतर में इसकी दीन का तपमान आपको अलग होगा और आपको मतलब दीन का तपमान अलग होता है रात का अलग होता है लेकिन उन दोनों के बीच में काफी डिफरेंट कब हो जाएगा तो जब दीन का काफी जादा होगा रात का कम हो जागा या इतना ठंडा हो जाता है कि खुड ठंडा लगने लगता है तो तपांतर सबसे ज़्यादा जो देखने मिलेगा रगिस्तानी वाला छेत्र में मिलेगा फिर आप देखेगा दिल्ली वाले छेत्र में इसके अंसर हो जेगा दिल्ली कि बंबाई कुलकात्ता मदरास यही समुंद और यह याद रखिएगा पूछता है कि अलक नंदा और भागी रथ मिल कर कहां पर गंगा बनती है तो देव परियाग में बनती है कुशन आप सब पुछे ताराम से लगा लिजी कि तुम बोलो अस्थला किरती का निर्मार किस परकरम द्वारा होता है तुम बोलो जो अस्थ किसी हो जाए इसका एंसर अब देखेए यहां से मैं थोड़े इसको चोटा कर लेता हूं अन्येम हाट कुश्ण कुश्णनमर देखिए 87 देख लीजे पहाड के ड्हलानों पर मुखरुट्र से क्या उगाए जाता है यह आपको बताना है पहाड के वारत ही चाय के लिए मुहमत पूर्झ भारत में कावvak मिस्की कोफी घ् fetat यह भी याद रखिए गा आई चाय के सबसे ज्यादा उपभोग मिसकी के यूज़र चीन है फीधित है जो भटकल बंदरगाह यह आपको करनाटक राजमेश्तित हैं मुखरूप से देखिएगा बड़े आपको बंदरगा जरूर याद कर लिजेगा मुखरूप से देखिएगा बड़े जो बंदरगा है यह आपको 13 बंदरगा है भारत में कुश्य नमर आप 89 देखिए किस प्रस्ताव को सरकार के बुर अर्टिकल 368 में दिया है यह भी याद रखिएगा कुश्य नमर देखिए यदि भारत के नियंत्रक महालेकर परिक्षर प्रकदाचार तथा और समर्थता का अरोप लगाया जाता है तो वह पधियोचित होता है अपर जितना भी बोड़ी देखिए सभीधानिक बोड़ी ज में त elaboration आगे किया लाखिके यहां को कीछन में से दा इताया कीसी नए अखिल भारती सेवा अस्थापित करे यह आपको राज सभां क Hudson दिए गया है वह को जरुखे यह बताईए ती अनुच मार्थ के तरण से यह श्यवाएक नंसर त्रमिज रतिया धिवा mean Sum क्यांदर को सिफारिस करता है और केंद्रा उस पर कानुन बना देता है थिक से निमलेखित में किसका मूल सभिधान में समयविस नहीं था जो हमारे मूल सभी धान जब सभी धाना था इना से कौन सा नहीं था यह आपको बताना है तो मूल करतब नहीं था जोड़ा गए आपसे पुशता है कि क्या मूल सभिधार, क्या मूल अधिकार, मुल अधिकार का उलंगन होता है, तो आप कोट में आ जा सकते हैं यह नियाचित नहीं है, मतलब यह कोट में आप नहीं जा सकते हैं, जैसे कि मौलिक अधिकार कूल आंद होता है तon Full farms और इसका बहुत से मौलि संपतिक अधिकार को हटा कर आटिकल 300a में डाकर लीगल राइट बना दिया गया नितिय निश्वत तक DPSP आयलेंड के सभिधान से लिया गया है और यह आप देखिएगा सभिधान के भाग किस में है तो चार में है ठीक और नगरिक्ता सभिधान के भाग दो में है भारत में सभिधान के स्भिधान के इसाहता करता है तो मेंगो सावर जो होता है जब यह पानी पड़ता है तो यह पानी अपात लागो किया गया था तो उसमें को देखिएगा किस सभीधानिक सभा के कारकाल को 6 वर्ष से 5 वर्ष कर दिया गया था यह कुछ आपको बता दू कि जो आपको 5 वर्ष ही पहले था देखेगा इंद्रा गांधी लागू करती अंत्रिक असांती के अधार पर तो पांच वर्स बढ़ाकर छे वर्स करतीया गया था बैलिश्वी शविधान से सुधन करकर लेकिन फिर से जब आपको असलब कांगरेस के सरकार हड़ती है और आपको जनता सरकार आती है मुर्जारदी देशाइस परधान मंत्री बनते हैं तो चविलिश्वी शविधान से सुधन किया गया और छे वर्स जो किया गया था उसे घटा कर पांच वर्स कर दिया गया था चविलिश्वी शविधान से सुधन मिनी कंचिट्यूशन बैलिशेव शुविधान को इसलिए बोला जाता है इसकी आपको छोटा सविधान बोला जाता है या मिनी कंचिट्यूशन क्योंकि इसमें बहुत परिवर्थन किया गया थे और उसमें अपात लागू किया गया था और जिससे सुधारा गया था अलग अलक्षन सुधन चोलिशुशन सुधन दराग ठिक 95 देखे सेल की अस्थापना कब हुए थी सेल जो है यह इसके अस्थापना क्या फुल फॉर्म भी पूश चेकता है तो इसका होता है भारतिय इसपाध पर्धितिकरण लिमिटेड ठिक इसथील अत्रोटी अफ इंडियन लिमिटेड आपको होता है यह आपको बताना है इसके जो सेल के स्थापना हुआ था यह 1974 में हुआ था ठीक पूश रकता है कुश्शन पर चानवे दिखे वर्से 2011 की जनगर्ना का अनुसार स्वारधिक दासके बिरिदी किस राज में होई कि राष्टि स्वतनतरता या Addolan के दवरान किसने कहा था कि तक्ते लंडन तक चलेगी तेग हिंदुस्तान की कि यह किसने कहा था ती उुर्खुन नहीं किया कह था जिनने आपको कि आर्थिक विकास का वास्तिविक अर्थ है आर्थिक जो विकास होता है इसका वास्तिविक अर्थ होता है यहाँ पर समरीधी नहीं दे रहा है विकास दे रहा है तो ध्यान से देखिएगा आर्थी विकास का होता है प्रति ब्यक्ति और आय बाढ़ना चाहिए और क्या होना तो भारत में हिंदू जो ब्रिधी दर कहा जाता था ये आपको किसके लिए कहा जाता था तो राश्टी आये के विकास भी कहा जाता था ठीक ये वर्ड किसके द्वारा दिया गया था राज कृष्ण द्वारा दिया गया था हिंदू ब्रिधी दर का ठीक उन्हीं सो पचास से 90 के दसक को ही आपको देखिएगा इतना पकारकाल को हिंदू ब्रिदी दर कहा जाता है जो कि आपको कम दर से लिक्सित हो रहा था साड़े 3-4 परसंट दर से ठीक आप देखे कुशन बर सो और आज के लाश कुशन आप देख लीजे यहाँ पर दिया हुआ है कि नेमलेखित में कौन सा अंतराष्टे संस्थान विभीन देशों के अलपकालिन रेड़ परदान करता है अलपकालिन में इसकी कम समय के लिए रेड़ परदान करता है तो अंतराष्टे मुद्रा कोर्स आईमे परदान करता है यह आपको क्या करता है कम समय के लिए में इसकी जो अस्थापना हुआ था उनिशों 45 में हुआ था और यहीं देखिएगा इसका जुड़वा भाई जी से बुला जाता है बिर्टसर बेंड के आपको जो कियेगा उसी समय अधिक्षिता वो उसी समय ये दोनों बना था आईमेफ बना था एक वर्ट बेंग बना था वर्ट बेंग का ही भाग देखिएगा ये होता है आपको कौन सा आई बी आडी हो जाता है इसका ही नाम आप देखिएगा वर्ट बेंग हो जाता है तो वर्ट बेंग इसकी दोनों का मुख्याले आप देखिएगा तो ये वस्ग अगर इतना सही भी नहीं है तो कोई आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है जितना भी सही है कुमेंट बॉक्ष में इमंधारी पूर्वक आपको बता देना है विडियो अच्छा लगता लाइक किजेगा और आपको जरूर बताना है आप लोग अस्कोर बताएगा तभी मैं अगला पार्ट आपको लाँगो डेली बेसिस पर मेसेट आपको करा दूँगा एक्जाम से पहले यह सब ही आपको खतम हो जाएगा ठीक वीडियो अच्छा लगता लाइक किजेगा वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद आप